महर्षि रमण से बातचीत, भाग दो, उन्नीस जनवरी 1935। श्री ग्रांट डफ, जो एक संभ्रांत एवं संपन्न अंग्रेज थे तथा सत्तर वर्ष की आयु के थे, वे महर्षि के दर्शन के लिए आए। वे मद्रास के एक भूतपूर्व गवर्नर के भतीजे थे, लेखक व कवि भी थे। वे आकर हॉल में कुछ देर के लिए बैठे। आपस में संभवतः कोई वार्तालाप नहीं हुआ। फिर वे चले गए। वे स्वभाव से बहुत संयमी थे। कुछ दिन बाद उनका एक पत्र आया जिसमें अनेक प्रश्न थे। वे प्रश्न दिवंगत आत्माओं के संबंध में थे तथा एक प्रश्न यह था कि उनकी सर्वोत्तम सेवा क्या हो सकती है। उन महाशय के बारे में महर्षि ने कहा, जरा विचार करो, एक सत्तर वर्ष की आयु का व्यक्ति अपनी अर्जित धनराशि से अपने घर में शांति से जीवन यापन करना पसंद न करे। उसकी कितनी तीव्र लगन है कि वह अपनी मातृभूमि को छोड़कर छह हजार मील की समुद्र यात्रा का साहस करे तथा भाषा से अनभिज्ञ अकेलेपन के संकट झेलता, सख्त गर्मी भुगतता, विदेश के अपरिचित सुविधा रहित वातावरण में लंबी रेल यात्रा करे। अपने घर में वह सुख से रह सकता था। आंतरिक शांति की खोज की इच्छा ही उसे यहाँ तक खींच लाई है। लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल सत्य है, यह उसकी लगन की तीव्रता ही तो है जो उसे यहाँ तक खींच लाई। जहाँ तक दिवंगत आत्माओं का प्रश्न है, जब तक मनुष्य स्वयं को स्थूल शरीर से युक्त समझता रहता है, यह विचार स्थूल रूप ग्रहण कर उसको वास्तविक भासता रहता है। इस कल्पना के कारण कि उसका शरीर दूसरे शरीर से उत्पन्न हुआ है, उसके स्वयं के शरीर की भांति अन्य व्यक्तियों के शरीर भी उसे वास्तविक प्रतीत होते हैं। अपनी संतान के विद्यमान रहने से तथा उसके यह समझने से कि उसे अन्य व्यक्ति ने जन्म दिया है, जीव मृत्यु उपरांत भी विद्यमान रहता है, चूंकि वह पहले भी रह चुका है। इन परिस्थितियों में परलोक भी सत्य है तथा उनके लिए प्रार्थना करने से दिवंगत आत्माओं का उपकार होता है। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त यदि दूसरे प्रकार से विचार करें तो एकमात्र सत्य आत्मा ही है।
जिससे अहम उत्पन्न होता है, जिसमें पूर्व जन्मकृत संस्कारों के बीज संग्रहित होते हैं। अहम भाव, संस्कार, वृत्ति तथा भौतिक इंद्रियों को आत्मा ही प्रकाशित करती है। इस कारण से इंद्रियों की संस्कार वृत्ति ही जगत रूप में भासित होती है तथा उसके अहम को भी ऐसा ही प्रतीत होता है जो आत्मा का ही प्रकाश है। अहम स्वयं आत्मा को भूलकर शरीर को ही अपना अस्तित्व मानता है। इस असावधानी का परिणाम है अज्ञान, अंधकार एवं वर्तमान जीवन के कष्ट व क्लेश। आत्मा से अहम की उत्पत्ति तथा अपने वास्तविक स्वरूप की विस्मृति ही जन्म है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि व्यक्ति का जन्म उसकी माता की मृत्यु का कारण बनता है। अपनी माँ को पुनः प्राप्त करने की वर्तमान आकांक्षा वास्तव में आत्मा की पुनः प्राप्ति की आकांक्षा है, जो स्वयं की प्राप्ति अथवा अपने मिथ्या अहम की मृत्यु से भिन्न नहीं है। यह स्वयं को मातृ चरणों में समर्पण करना है, जिससे वह अमर रहे। इसके उपरांत महर्षि ने योग वाशिष्ठ के तमिल संस्करण में से दीर्घ तपसी का प्रसंग पढ़कर सुनाया, जिसके पुण्य एवं पाप इस नाम के दो पुत्र थे। माता पिता की मृत्यु हो जाने पर छोटी संतान शोकातुर हुई, जिसे उसके बड़े भाई ने सांत्वना देते हुए समझाया, हमारे माता पिता की मृत्यु का शोक क्यों करते हो? मैं बताता हूँ वे कहाँ हैं। वे केवल हम में ही हैं तथा वे हम ही हैं। जिस प्रकार सरिता की धारा पाषाण, गड्ढे, बालुका तथा ऊंची नीची भूमि पर होकर बहते हुए भी अप्रभावित रहती है, सुख दुख जन्म मृत्यु तो अहम भाव के मृगजल में भासित हो रही जल की धारा पर लहरें मात्र हैं। एकमात्र सत्य तो आत्मा ही है, जिससे अहम उदय हुआ तथा जो संकल्पों के प्रवाह से सृष्टि के रूप में प्रकट होती है। जहां माता पिता, मित्र एवं सुहृद उत्पत्ति तथा विनाश को प्राप्त होते हैं, वे और कुछ नहीं, केवल आत्मा का ही प्रकाश है। और इस प्रकार किसी के माता पिता आत्मा से पृथक नहीं, इस कारण शोक निरर्थक है। यह जान लो, इसकी अनुभूति कर लो और प्रसन्न रहो।
24 जनवरी 1935 ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के एक अंग्रेज research scholar Shri M Y Evans Wentz Shri Brunton का परिचय पत्र लेकर दर्शनार्थ आए। यात्रा की थकान होने के कारण उन्हें विश्राम की आवश्यकता थी। अनेक बार भारत आने के कारण वे भारत के रहन सहन से भली भांति परिचित हैं। वे तिब्बती भाषा सीख चुके हैं तथा तिब्बत के सबसे महान योगी मिलारेपा की जीवनी तथा मृतकों की पुस्तक तथा एक अन्य पुस्तक तिब्बत के गुप्त सिद्धांत का अनुवाद उनकी सहायता से हुआ। दोपहर में उन्होंने कुछ प्रश्न पूछने आरंभ किए। प्रश्न योग से संबंधित थे। वे जानना चाहते थे कि योग आसन करने के लिए बाघ, हिरण इत्यादि को उनके चर्म के लिए मारना क्या उचित है? महर्षि ने उत्तर दिया, मन ही तो बाघ या हिरण है। उन्होंने पूछा, यदि सब कुछ माया है तो जीवन ले सकते हैं क्या? महर्षि ने कहा, भ्रम किसको है, उसकी खोज करो। वास्तव में अपने जीवन में प्रतिक्षण प्रत्येक व्यक्ति आत्मा का हनन कर रहा है। भक्त पूछता है, महर्षि आसनों में से कौन सा श्रेष्ठ है? महर्षि ने कहा, आसन कोई भी हो, जैसे सुखासन, कोई भी सरल आसन अथवा अर्ध बुद्धासन अच्छा है, परंतु ज्ञान मार्ग के लिए इन सब का कोई महत्व नहीं है। उन्होंने फिर पूछा, महर्षि क्या आसन से व्यक्ति के स्वभाव का आभास होता है? महर्षि ने कहा, हाँ होता है। उन्होंने पूछा, व्याघ्र चर्म, नमदा तथा हिरण चर्म के क्या-क्या गुण व प्रभाव हैं? महर्षि ने कहा, कुछ व्यक्तियों ने उनका अध्ययन कर उनका योग के ग्रंथों में वर्णन किया है। चुंबकीयता के संचालन प्रसंचालन से इसका संबंध है, पर ज्ञान मार्ग का इन चीजों से कोई संबंध नहीं। वास्तव में आसन का उद्देश्य आत्मा की अनुभूति तथा उसमें दृढ़तापूर्वक स्थिर होना है। यह आंतरिक आसन है। अन्य आसन बाह्य स्थितियों के वर्णन है केवल। उन्होंने पूछा, महर्षि ध्यान करने के लिए कौन सा समय सबसे उपयुक्त है? महर्षि ने कहा, समय क्या वस्तु है? भक्त कहता है, आप ही बताइए वह क्या है? महर्षि कहते हैं, समय एक विचार मात्र है, अस्तित्व केवल सत्य का है। जो कुछ भी संकल्प आप करते हैं वह है, वह वैसा ही दिखाई देता है। यदि आप इसे समय कहें तो यह समय है, यदि इसे आप अस्तित्व कहें तो यह अस्तित्व है। और इसी प्रकार इसे समय मानकर आप दिवस तथा रात्रियों में विभाजित कर लेते हैं तथा मास, वर्ष, घंटे एवं मिनट आदि में भी। ज्ञान मार्ग का समय से कोई संबंध नहीं, किंतु प्रारंभ में साधक के लिए इस प्रकार के कुछ अनुशासन एवं नियम आदि सहायक हो सकते हैं। भक्त ने पूछा, ज्ञान मार्ग क्या है महर्षि? महर्षि कहते हैं, मन की एकाग्रता ज्ञान मार्ग तथा योग दोनों साधनों में समान रूप से आवश्यक है। योग का लक्ष्य जीव का ब्रह्म परम सत्य से एकीकरण है। यह सत्य कोई नवीन वस्तु नहीं हो सकती, यह तो अभी भी विद्यमान होनी चाहिए और यह है भी। इसलिए ज्ञान मार्ग यह शोध करता है कि हमारा सत्य से वियोग हुआ क्यों? वियोग केवल सत्य से ही हुआ है। भक्त पूछता है, माया क्या है महर्षि? महर्षि कहते हैं, माया किसको है उसे खोज लो तो माया का लोप हो जाएगा। प्रायः लोग माया के संबंध में जिज्ञासा करते हैं, किंतु माया किसको प्रभावित कर रही है इसकी परीक्षा नहीं करते। यह मूर्खता है। माया बाहर है तथा अज्ञात है, किंतु जिज्ञासा करने वाला ज्ञात है तथा अंदर में है। जो दूर है तथा अज्ञात है उसकी अपेक्षा जो अति समीप तथा अपने अंदर है उसकी खोज करो। भक्त पूछता है, महर्षि आप यूरोप वासियों के लिए किसी विशेष आसन की सलाह देंगे क्या? महर्षि कहते हैं, आसन निर्दिष्ट किए जा सकते हैं, किंतु यह जान लीजिए कि आसन निर्धारित समय तथा इस प्रकार की अन्य सामग्री के अभाव में ध्यान वर्जित नहीं है। भक्त पूछता है, महर्षि क्या विशेषतया यूरोप वासियों के लिए किसी विशेष पद्धति का निर्देशन करेंगे क्या?
महर्षि कहते हैं, यह साधक के मानसिक विकास के अनुसार ही होता है। वास्तव में कोई निर्धारित एवं निश्चित नियम नहीं है। श्री इवांस वेंज अधिकतर योग की प्रारंभिक साधना से संबंधित प्रश्न करते रहे, जिन्हें महर्षि ने योग के साधन मात्र कहा तथा योग को भी आत्म साक्षात्कार का साधन ही बताया, जो सबका लक्ष्य है। साधक पूछता है, क्या सांसारिक कार्य आत्म साक्षात्कार में बाधक हैं महर्षि? महर्षि कहते हैं, नहीं। ज्ञानी की दृष्टि में केवल आत्मा ही एकमात्र सत्य है। कर्म तो आभास मात्र है, वे आत्मा को प्रभावित नहीं करते। ज्ञानी कार्य करते हुए भी स्वयं को कर्ता नहीं मानता। उसके कार्य भी अपने आप होने जैसे होते हैं तथा वह पूर्णतया निर्लेप रहकर उन कार्यों का केवल साक्षी मात्र रहता है। इस प्रकार के कार्य का कोई लक्ष्य नहीं होता। ज्ञान मार्ग का साधक कार्यरत रहता हुआ भी साधना कर सकता है। प्रारंभिक अवस्था में साधक को कुछ कठिनाई हो सकती है, किंतु कुछ अभ्यास के बाद शीघ्र ही इसका प्रभाव होगा। फिर कर्मों से उसके ध्यान में कोई बाधा नहीं होगी। भक्त पूछता है, अभ्यास क्या है महर्षि? महर्षि कहते हैं, मैं की निरंतर खोज जो अहम भाव का मूल स्रोत है। यह खोज करो कि मैं कौन हूँ। शुद्ध मैं ही सत्य है, वही परब्रह्म सच्चिदानंद है। उसको भूलने से ही सारे कष्ट एवं क्लेशों का जन्म होता है। जब इसको दृढ़ कर लिया जाए तो व्यक्ति दुखों से छुटकारा पा सकता है। भक्त पूछता है, महर्षि, क्या आत्म साक्षात्कार के लिए ब्रह्मचर्य आवश्यक नहीं? महर्षि कहते हैं, ब्रह्म में रहना ही ब्रह्मचर्य है। सामान्य धारणा में जिसे ब्रह्मचर्य समझा जाता है उससे इसका कोई संबंध नहीं। वास्तविक ब्रह्मचारी अथवा ब्रह्म में ही स्थित रहने वाला तो ब्रह्म में ही सर्वानंद की प्राप्ति कर लेता है। वह ब्रह्म आत्मा से भिन्न नहीं। फिर आनंद के अन्य स्रोतों की खोज क्यों? वास्तव में आत्मा से बाहर होना ही सारे क्लेशों का मूल है।
महर्षि, क्या ब्रह्मचर्य पालन योग के लिए आवश्यक है? महर्षि कहते हैं, यह सही है। साक्षात्कार के अनेक साधनों में ब्रह्मचर्य भी साधन है एक। भक्त पूछता है, फिर क्या यह अत्यंत आवश्यक नहीं है क्या? क्या विवाहित पुरुष आत्म साक्षात्कार कर सकता है क्या? महर्षि कहते हैं, निश्चयपूर्वक यह तो मन की योग्यता का विषय है। विवाहित हो या अविवाहित, मनुष्य आत्म साक्षात्कार कर सकता है, क्योंकि आत्मा यही है तथा अभी है। यदि ऐसा नहीं होता तथा इसकी उपलब्धि कभी आगे होती एवं यह कोई नवीन वस्तु होती जिसे प्राप्त करना होता, तो ऐसा प्रयास वृथा ही होता, क्योंकि जो स्वाभाविक नहीं है वह स्थायी भी नहीं हो सकता। पर मैं यह कहता हूं, आत्मा यहां है, अभी है तथा केवल उसी की सत्ता है। भक्त पूछता है, ईश्वर सब में व्यापक है, अतः किसी को किसी जीव का जीवन नहीं लेना चाहिए। क्या हत्यारे का जीवन लेने का समाज का अधिकार उचित है क्या? क्या राज्य भी ऐसा कर सकता है? ईसाई देश इस प्रकार विचार करने लगे हैं कि ऐसा करना उचित नहीं है। महर्षि कहते हैं, हत्यारे को हत्या करने के लिए किसने प्रेरित किया? वही शक्ति उसे दंड देती है। समाज या राज्य तो उस शक्ति के हाथ में यंत्र मात्र हैं। तुम एक व्यक्ति के प्राण लेने की बात करते हो, युद्धों में असंख्य प्राणियों के जीवन जाते हैं, उसको क्या कहोगे? भक्त पूछता है, ऐसा ही है, जीवन की हानि तो किसी भी प्रकार ही अनुचित है, क्या युद्ध उचित है महर्षि? महर्षि कहते हैं, आत्मज्ञानी पुरुष के लिए जो सदैव आत्मा में ही स्थित है, इस लोक में अथवा तीनों लोकों में एक जीव की अथवा अनेक जीवों की अथवा सब जीवों की हानि से कोई अंतर नहीं पड़ता। यदि वह सबको नष्ट कर दे तो भी ऐसी शुद्ध आत्मा को कोई पाप स्पर्श नहीं कर सकता। महर्षि ने गीता के अठारहवें अध्याय का सत्रहवां श्लोक उद्धृत किया। यस्य नाहंकृतो भावो बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमान् लोकान् न हन्ति न निबध्यते।
जो अहम के भाव से सर्वथा शून्य है, जिसकी बुद्धि संसार में लिपायमान नहीं है, यदि वह सब लोगों का भी संहार कर दे तो भी वह किसी को नहीं मारता और न ही वह अपने कर्मों के फल से ही बंधायमान होता है। भक्त पूछता है, व्यक्ति के कर्म क्या उसके बाद के जन्मों पर प्रभाव नहीं डालते? महर्षि कहते हैं, क्या तुम अभी जन्मे हो? तुम दूसरे जन्मों की चिंता क्यों करते हो? यथार्थ में न तो जन्म है, न मृत्यु है। जो जन्मा हो उसे मृत्यु तथा शांति देने वाले साधनों पर विचार करने दो। भक्त पूछता है, महर्षि, आपको आत्म साक्षात्कार में कितना समय लगा? महर्षि कहते हैं, यह प्रश्न इसलिए पूछा गया है कि नाम एवं रूप की प्रतीति हो रही है। यह प्रतीति अहम के स्थूल शरीर से तादात्म्य कर लेने से उत्पन्न हुई है। यदि अहम स्वयं को सूक्ष्म मन से मिला लेता है, जैसे कि स्वप्न अवस्था में, तो प्रतीति भी सूक्ष्म हो जाती है, परंतु सुषुप्ति में कोई प्रतीति नहीं होती। क्या उस समय भी अहम का अस्तित्व नहीं रहता? यदि नहीं रहता तो सुषुप्ति की स्मृति भी नहीं रहती। जो सोया था वह कौन था? अपनी सुषुप्ति में तुम नहीं कह रहे थे कि तुम सो रहे थे, यह तो तुम अब जागने पर कह रहे हो। इससे सिद्ध हुआ कि अहम का भाव जागृत, स्वप्न व सुषुप्ति में यथावत रहता है। इन अवस्थाओं की तह में जो सत्य आत्मा है उसे जानो, वही सत्य इन सब अवस्थाओं की जड़ में है। उस अवस्था में केवल अस्तित्व अथवा सत्ता है, वहां तू, मैं या वह नहीं है, न वर्तमान, भूत या भविष्य है। वह देश अथवा काल से परे है तथा अनिर्वचनीय है। वह तो सदैव है। जिस प्रकार केले का वृक्ष फल देकर समाप्त होने से पहले मूल की शाखाएं बढ़ाता है एवं अन्यत्र रोपे जाने पर ये शाखाएं पुनः फलवती होकर यही कार्य पुनः करती हैं, इसी प्रकार प्रारंभिक युग के एवं अत्यंत प्राचीन समय के गुरु दक्षिणामूर्ति, जिन्होंने अपने ऋषि शिष्यों के संदेह मौन से निवारण किए थे, ऐसी शाखाएं छोड़ गए हैं जो निरंतर बढ़ रही हैं। गुरु उसी दक्षिणामूर्ति की शाखा है, यह प्रश्न ही नहीं उठता, जबकि आत्मा का साक्षात्कार हो चुका है। भक्त पूछता है, क्या महर्षि को निर्विकल्प समाधि होती है? महर्षि कहते हैं, यदि नेत्र बंद हो तो वह निर्विकल्प है, यदि नेत्र खुले हों तो वह सविकल्प है। यद्यपि इसमें कुछ अंतर है, फिर भी पूर्ण शांति रहती है। सर्वथा विद्यमान स्वाभाविक अवस्था सहज समाधि की है। इस प्रकार महर्षि रमण से बातचीत का यह भाग यहीं संपूर्णता को प्राप्त होता है। शेष अगले अंक में।